रेल हमारे देश के लोगों के लिए लाइफ लाइन है। भारतिय रेल हर साल करोडों लोगों को उनकी मन्जिल तक पहुचाती है। भारतिय रेल की हमेशा कोशिश होती है कि वो अपने मुसाफिरों को आराम दायक और सुरक्षित सफर मुहया करा सके। आपने भी गौर किया होगा कि बदलते वक्त के साथ रेल दुर घटनाओं में बहुत कमी आई है, लेकिन लाख कोशिशों के बावजूद ऐसी खबरें और घटनाएं सामने आती रहती हैं, जिससे रेल और रेल में बैठे मुसाफिरों की जान माल का नुकसान होता है। हाल ही में मुरैना के पास हेतमपूर रेलवे स्टेशन पर एक ट्रेन में आग लग गई थी। शुरुवाती जाच में मालूम चला कि आग डिब्बे के बाथरूम से शुरू हुई थी। इसकी दो वजहें बताई जा रही हैं। एक शॉर्ट सरकेट और दूसरा किसी मुसाफिर की तरफ से फेकी गई बीडी या सिगरेट। क्या आप जानते हैं कि ट्रेन या स्टेशन पर बीडी सिगरेट पीना अपराध है और इसके लिए जुर्माने का प्रावधान है। रेल के अंदर या स्टेशन परिसर में धूम रपान करना दंडनिया अपराध है और ऐसा करने पर दो सो रुपए का जुर्माना हो सकता है। इतना ही नहीं रेल में जुलनशील पदार्थ ले जाना भी दंडनिया अपराध है। ऐसा करने पर हजार रुपए का जुर्माना या फिर तीन साल की सजा या दोनों हो सकते हैं। रेल अधिनियम 1989 की धारा 164 के तहत ये अपराध है। इसी लिए ट्रेन या स्टेशन पर धूम्रपान ना करें और ना ही किसी तरह का जुलनशील पदार्थ लेकर रेल में सफर करें। क्योंकि आपकी ये लापरवाही आपके साथ साथ आपके परिवार और ट्रेन में सफर कर रहे बाकी लोगों के लिए जानलेवा साबित हो सकती है।